Welcome to onlyias. स्वागत है आपका 29 अगस्त के Prelim Booster News Discussion में। आज का पहला इंपॉर्टेंट आर्टिकल बात करता है southern rice black streaked dwarf virus की। ऐसे क्वेश्चन अगर आपसे पूछे जाते हैं तो आपसे जनरली ये पूछा जाता है कि ब्लैक स्ट्रीक्ड ड्वार्फ वायरस किससे संबंधित है, क्या ये किसी साइबर क्राइम से संबंधित है या कोई बीमारी है या किसी एक ट्रांसमिसिबल जूटोनिक डिजीज़ है। तो आपको इसका पता होना चाहिए कि डिजीज़ किससे रिलेटेड है। तो ये जो स्ट्रीक्ड ड्वार्फ वायरस है ये असल में पता लगा है कि जो धान की फसल होती है पंजाब हरियाणा में, उनको ये बीमारियां ग्रसित हो रही थी जिसकी वजह से बीमारी फैल रही थी। ये एक वायरल डिजीज़ है जो कि किस में फैलती है, तो धान के पौधों में। इसका नतीजा क्या होता है, जो पौधे हैं उनकी साइज़ कम हो जाती है, यानी वो ड्वार्फ प्लांट्स बन जाते हैं। और ये नाम दिया गया है सदर्न चाइना के इलाके में जहाँ ये बीमारी ये वायरस पहली बार मिला था, जो पैडी यानी राइस से रिलेटेड है, southern rice black streaked dwarf virus. इससे इंपॉर्टेंट चीज़ें ये भी है कि किस तरह फैलता है। तो इसका जो कैरियर है वो है white backed plant hopper. White black plant hopper मतलब एक हरे रंग का एक, एक जो कैरियर है जिसको अपने साथ लेके जाते हैं, इससे बीमारी फैल जाती है। इनको रोकना बड़ी मुश्किल होता है, इसलिए कहा जाता है कि फार्मर्स को अपनी क्रॉप्स को समय समय पे चेक करना चाहिए क्या ये वायरस उनके पेड़ में है तो नहीं। ये तब होता है जब पेड़ थोड़ा सा झुक जाता है। पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि what is black streak dwarf virus, किससे रिलेटेड है ये, तो पैडी क्रॉप से। कहाँ फैला था, पंजाब हरियाणा में, सदर्न चाइना से उठ के आया ये, और ये राइस की क्रॉप को इम्पैक्ट करता है, उनके पौधों को छोटा कर देता है, ड्वार्फ बना देता है, जिससे उनका यील्ड काफ़ी घट जाती है। और इसका भी कोई ऐसा इलाज नहीं है, तो इसको रोकना ही इसका बेस्ट उपाय है। ये कहाँ पता लगा है, किस यूनिवर्सिटी ने पता लगाया है, तो ये पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने ये पता लगाया, वहाँ के साइंटिस्टों ने हाल में। तो ये पैडी रिलेटेड एक डिजीज़ हमें पता लगी। आगे आपको पता है कई लोग जो पी एस आई आर पढ़ना चाहते हैं, हमारे ओर से उनके लिए एक स्पेशल बैच का अनाउंसमेंट है, जो कि हमारा पी एस आई आर का बैच है, जो कि सुमित सर खुद लीड कर रहे हैं, जो कि 2013-23 ऑप्शनल के लिए है, जिसमें जो भी लोग पी एस आई आर पढ़ना चाहें उनके लिए ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही क्लासेस की सुविधाएं स्टार्ट हैं। ये बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं 12 सितंबर 2022 से, जिसके लिए आप video dot only I S dot in पर या इन फोन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। हमारा जी एस का फाउंडेशन बैच, जो कि जी एस प्रारंभ का कोर्स है, वो भी ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही बैच स्टार्ट हो चुके हैं। नए बैच स्टार्ट होने ही वाले हैं, तो आप उसके लिए भी इन नंबर्स पे और डिटेल प्राप्त कर सकते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है तेजस फाइटर एयरक्राफ्ट के बारे में। बहुत दिनों से न्यूज़ में है। तेजस असल में क्या है, ये एक multi role combat fighter jet है। तो ये किसने बनाया है, तो ये क्या ये हैल ने बनाया है या ये यूएस का, का एयरक्राफ्ट है, किस जगह बना है ये? तो India का है, स्वनिर्मित, और हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड हैल ने इसको बनाया है। रिसेंटली इसके बारे में अर्जेंटीना ने इंटरेस्ट शो किया है, तो ये अर्जेंटीना एयरफोर्स में इसकी, इसको जोड़ा जा सकता है। तो ये India का दूसरा सुपरसोनिक फाइटर जेट है। क्या India का पहला सुपरसोनिक फाइटर जेट है? तो नहीं, इससे पहले एच एफ ट्वेंटी फोर मरुत जो है वो एक सुपरसोनिक जेट था जो नाइनटीन सिक्सटी में बनाया गया, नाइनटीन नाइन्टीज़ में उसको बाहर कर दिया गया था। सुपरसोनिक जेट वो होते हैं जो आवाज़ की गति से तेज़ चलते हैं, हाइपरसोनिक वो होते हैं जो 5 मैक्स से भी ज़्यादा हों, और सबसोनिक वो होते हैं जो आवाज़ की गति से कम के होते हैं। तो ये वो एयरक्राफ्ट है जो कि हाइपरसोनिक एयरक्राफ्ट है।
ये सुपरसोनिक हाइपरक्राफ्ट एयरक्राफ्ट है। हाइपरसोनिक वो होते हैं जो फाइव मैक से ऊपर होते हैं। So is it which type of aircraft है? तेजस कैसा एयरक्राफ्ट है? क्या हाइपरसोनिक है, सबसोनिक है या सुपरसोनिक है? तो एक supersonic multi role combat aircraft jet है जो India में बना है, हैल ने इसको बनाया है। ये कितनी इंजन है इसमें? तो सिंगल इंजन है। आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, चार स्टेटमेंट दे दिए तेजस के बारे में। It's a double engine aircraft which is hypersonic, which is multi role super fighter jet. तो आपको पता होना चाहिए कि नहीं ये सिंगल इंजन है। सिंगल इंजन में ये फर्क होता है कि इसका थोड़ा डेंजर ज़्यादा होता है, एक इंजन है फेल हो गया तो गिर सकता है, पर क्योंकि ये एयरक्राफ्ट लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है तो इसलिए इसमें सिंगल इंजन लगाया गया है जिसमें फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम भी साथ में मिलता है। Air combat, offensive air support और एयर में ही इसकी आप रिफ्यूलिंग कर सकते हैं, एक और शिप जाकर इसे रिफ्यूल कर सकता है। इसकी जो स्पीड है वो 1.6 मैक से लेकर 1.8 मैक तक रहती है, यानी आवाज़ की गति से 1.6 गुने की स्पीड इसकी रहती है। क्या ऑब्जेक्टिव है? तो जो गैप रह गया था हमारी टेक्नोलॉजी में, जो एरो टेक्नोलॉजी हमारी थी उनके शिप्स में, उनके एयरक्राफ्ट्स में, और जो एक रिक्वायरमेंट है एक हल्के एयरक्राफ्ट की, जो इंडियन एयरफोर्स की रिक्वायरमेंट है या नेवी की रिक्वायरमेंट है, उसकी पूर्ति ये करे तो तेजस वो कर सकता है। और तेजस की रिक्वायरमेंट अब बाकी देशों की तरफ से आनी स्टार्ट हुई है। तो अभी जिस देश ने इंटरेस्ट शो किया वो था अर्जेंटीना। अब इससे रिलेटेड बात है, अर्जेंटीना कहाँ स्थित है? अर्जेंटीना सदर्न अमेरिका की एक कंट्री है जिसकी राजधानी है ब्यूनस एयर्स। ये इसके आसपास आपको देखने कौन से देश हैं, तो आपको बड़ा इंपॉर्टेंटली याद होगा कि चलो भाई ब्राज़ील हो गया, बोलिविया, पैराग्वे, चिली और पैराग्वे, तो ये देश इसके आसपास है। कौन से ओशंस के बीच में है? अटलांटिक और पैसिफिक ओशन। क्या यहाँ पे कोई लैंडलॉक कंट्री है? मुझे बताओ साउथ अमेरिका में कितनी लैंडलॉक कंट्रीज हैं? क्वेश्चन बहुत प्यारे हैं यूपीएससी को, ज़्यादा लैंडलॉक कंट्रीज। तो आप मुझे बताइए साउथ अमेरिका में इन देशों के बीच में क्या कोई लैंडलॉक कंट्री है या नहीं है? ये इसके नॉर्थ साउथ में क्या देश हमने डिस्कस कर लिया। इसके आस में एक पैसेज भी है, ड्रेक पैसेज। कुछ इंपॉर्टेंट रेंजेस जो आसपास है वो है एंडीज माउंटेन रेंज, कोनाकागुआ जो सबसे बड़ा जो हाईएस्ट पॉइंट है एंडीज रेंज का वो भी यहीं पर मिलता है, और यहाँ पैराना और उरुग्वे जैसी मेजर रिवर्स बहती हैं। तो अर्जेंटीना की बात आ गई। मरकोसर एक इनका यूनियन है, जैसे हमारा एक आसियान है या फिर सार्क हो गया, वैसे मरकोसर है जो सदर्न अमेरिकन कंट्रीज इनका एक एफ टी एग्रीमेंट टाइप है जो एक ट्रेड बॉडी की तरह काम करता है। तो ये बेसिक डिटेलिंग है जो आपको थोड़ी पता होनी चाहिए अर्जेंटीना के बारे में। और अर्जेंटीना का एक विवाद था ब्रिटेन के साथ, वो था फॉकलैंड आइलैंड के ऊपर, कि उनके ऊपर दोनों में युद्ध भी हुआ था। और फॉकलैंड आइलैंड के विवाद के बारे में युद्ध एक तरह से अर्जेंटीना और अमेरिका ने लड़ा, ब्रिटेन ने लड़ा था बहुत सालों पहले। इसके अलावा एक मॉन्टे डेजर्ट या पेटागोनिया डेजर्ट भी आपको के ऊपर एक मॉन्टे डेजर्ट आपको देखने को मिलता है, कहाँ? तो अर्जेंटीना में। तो मॉन्टे डेजर्ट कहाँ पर है? अर्जेंटीना में। इसके अलावा कौन से देश इसके आसपास है? फॉकलैंड आइलैंड कहाँ सिचुएटेड है, किसके किसके बीच में विवाद था फॉकलैंड आइलैंड की कंट्रोल को लेके। जैसे गोवा का विवाद था ना India और पोर्टुगल पोर्टुगाल के बीच में, कि पोर्टुगाल का कब्जा था उसके ऊपर, बाद में India उसको टेक ओवर कर लिया। कुछ ऐसा ही फॉकलैंड आइलैंड के ऊपर था जहाँ ब्रिटेन का ये कंट्रोल था, जो बाद में ये क्लेम कर लिया खुद से अर्जेंटीना ने। हम ये टॉपिक क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि अर्जेंटीना ने इंटरेस्ट शो किया किसमें? तेजस में। तेजस कैसा एयरक्राफ्ट है वो हमने डिस्कस कर लिया।
अगला आर्टिकल बात करता है बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2022 के बारे में। आपने बहुत देखा होगा बैटरी खरीदने वाले दुकानदार घूमते रहते हैं कि बैटरी दे दो हमें पुरानी, वो बैटरी वो रिसाइकल करते हैं, पर दिक्कत ये है कि उसमें कई सारा वो लेड और वेस्ट ढंग से मैनेज नहीं करते, लेड बाहर रह जाता है जो स्पेसिफिकली बच्चों के नर्वस सिस्टम के लिए बहुत खतरनाक होता है। तो गवर्नमेंट ने अब रिसेंटली नए बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स बनाए हैं ताकि ढंग से उनको मैनेज किया जा सके। अब देखिए बात है कि बैटरी वेस्ट में साथ प्रॉब्लम ये आती है कि इसमें लेड होता है, आर्सेनिक होते हैं, कई ऐसे केमिकल्स और मिनरल्स मटेरियल्स होते हैं जो काफ़ी हानिकारक हो सकते हैं ओपनली अगर उसको रखा जाए। तो इसके लिए जो नए चेंजेस किए गए हैं पहले के मुकाबले, उसमें यह है कि अब और ज़्यादा जो प्रोड्यूसर पे प्रिंसिपल है, जो लोग इसको बना रहे हैं वही, और जो इसको इंपोर्ट करें अगर नहीं बना रहे हैं तो उनकी ज़्यादा जिम्मेदारी रहेगी कि वो इंश्योर करें कि इसको रिसाइकल किया जा सके, इसको बेहतर तरीके से इस्तेमाल किया जा सके। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ईपीआर यानी एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी किससे संबंधित है, क्या संबंधित है सब्जी के निर्यात से, क्या संबंधित है एयरक्राफ्ट डिवीजन से, या संबंधित है वेस्ट मैनेजमेंट से, तो आपको पता होगा बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट की बात की गई है किस चीज़ की, तो एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी की, यानी जो प्रोड्यूसर होगा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अब ज़्यादा होगी। अगर प्रोड्यूसर नहीं है, जैसे बैटरी India में ज़्यादा इंपोर्ट होती है, तो जो उसको इंपोर्ट कर रहा है वो इंश्योर करेगा कि इसको ढंग से यूज़ किया जाए, इसमें कलेक्ट किया जाए, रिसाइकल किया जाए चीज़ों को, और एक तरह से मैकेनिज्म सेट किया जाए कैसे ऑनलाइन पोर्टल बना के वो इंश्योर कर पाए कि भाई ये हमने बैटरी यहाँ से रिसाइकल करी या इतना मटेरियल हम यूज़ कर चुके हैं जो रिफर्बिश तरीके से यूज़ होगा ताकि और डेंजर ना एनवायरनमेंट में फैले। इसके अलावा एक और प्रिंसिपल होगा पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल, यानी जो पॉल्यूशन फैला रहा है वही उसकी कीमत चुका रहा है, यानी एनवायरमेंटल कंपनसेशन एक दी जाएगी जिसके थ्रू अगर आपने ये टारगेट पूरा नहीं किया ईपीआर का, कि आपकी जिम्मेदारी आपने मान लो दस टन बैटरीज मंगाई या खरीद या बनाई, तो कितना टन आप उसको रिसाइकल कर रहे हो, ये एक टारगेट दिया जाएगा। वो टारगेट अगर आप मीट नहीं करोगे तो उसके बदले में आपको फिर फाइन देना पड़ेगा, जिस फाइन से जो फंड कलेक्ट होगा इसका इस्तेमाल किया जाएगा जो अनकलेक्टेड और नॉन रिसाइकल्ड वेस्ट बैटरीज हैं इनकी रिफर्बिशमेंट में, नई बैटरीज बनाने में या उनको रिसाइकल करने में। ये बात हो गई किसकी, बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स की। इसके लिए क्या फ़ायदा होगा, एक जो इंडस्ट्रीज़ होंगी वो सेटअप होंगी कि भाई वेस्ट जनरेट हो रहा है, इसमें एक बड़ा मार्केट है, हम यहाँ इन बैटरीज को रिसाइकल कर सकते हैं जिनके कंपोनेंट है ढंग तरीके से ढंग से सेफ एनवायरनमेंट में रिसाइकल कर सकते हैं, और इंटरप्रेन्योरशिप शुरू होगी, फिर इससे नई बैटरीज भी बनेगी और जो ऑब्वियसली रिसाइकल्ड होगी। और इसके अलावा जो रूल्स होंगे उसकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, रिपोर्टिंग, ऑडिटिंग वगैरह सब साथ साथ होगी ताकि बेहतर तरीके से इसको इंप्लीमेंट किया जा सके। तो ये बात है बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2022 की। तो ईपीआर क्या इससे रिलेटेड है, तो है। क्या इसमें कंपनसेशन की बात है, तो है। ये हो गई इस टॉपिक के बारे में बातें। एक पीवाईक्यू पहले पूछा था ड्राई सेल के बारे में कि इनमें से किन सो किनको इलेक्ट्रोलाइट्स की तरह यूज़ किया जा सकता जाता है। अगर आपने नाइन्थ के एनसीईआरटी पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि ड्राई सेल बैटरी में असल में अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड को इस्तेमाल किया जाता है एज इलेक्ट्रोलाइट्स। तो ये इसका करेक्ट आंसर है। तो आपने अगर ढंग से पढ़ी है तो आपको इसके बारे में पता होगा, बेसिक सी चीज़ें थी ये, थोड़ी सी जनरल साइंस हमें पता होनी चाहिए। हालांकि पुराना क्वेश्चन है पर हमने रिसेंटली देखा है जनरल साइंस फिर उठ के आया है, तो we need to know about these topics. अगला टॉपिक बात करते हैं जोरावर के बारे में। जोरावर किससे संबंधित है? जोरावर असल में एक लाइट टैंक है। अब टैंक तो भारी होते हैं, लाइट टैंक क्यों बनेंगे? अब हमें पता है चाइना के साथ पहाड़ों में विवाद है, वहाँ आप अर्जुन या भीम या भीष्म जैसे बड़े बड़े टैंक्स लेके नहीं जा सकते, तो इसके लिए आपने एक जोरावर यानी कि जैसा एक इंडिजिनस लाइट टैंक बनाया है जोरावर, जो कि माउंटेन में डिप्लॉय होगा। ये असल में एक armoured fighter fighting vehicle Indian light tank Zorawar है, जो कि हाई एल्टीट्यूड में ऑपरेट करेगा, जो इजीली ट्रांसफरेबल है, ट्रांसपोर्टेबल है। इसके थ्रू ये इक्वल फायर पावर रखेगा जो एक नॉर्मल टैंक रखता है, मिसाइल फायर आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा ये एक नई जनरेशन के फ्यूचर टैंक प्लेटफॉर्म को भी बढ़ावा दे रहे हैं, जिसको बेहतर तरीके से 2030 तक वो इंक्लूड कर पाए, जिसमें वो लॉजिस्टिक्स का सप्लाई हो, ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी हो, इंजीनियरिंग पैकेज हो, फ्यूचरिस्टिक इन्फेंट्री जो कॉम्प्लेक्स होता है, कॉम्बैट व्हीकल है, वो बनाया जाए। क्योंकि ये जब टैंक है ना तो ये सिपाहियों के साथ चलते हैं, जो फौजी जो इन्फेंट है, इन्फेंट्री है आपकी, सॉरी इन्फेंट तो छोटे बच्चे को कहते हैं, इन्फेंट्री मतलब जो आपका जत्था चलता है उसके साथ टैंक्स मूव करते हैं। तो ये फ्यूचरिस्टिक बनाने की बात की गई है। फ्यूचर सोल्जर के बारे में हमने पढ़ा था, उनके इंसास राइफल्स के बारे में हमने पढ़ा था, जो नई कोशिश गवर्नमेंट कर रही है, तो उसके तहत ये भी एक प्लान इसके अंदर है। इससे रिलेटेड एक और चीज़ जो डेवलप की जा रही है वो है स्वार्म ड्रोन सिस्टम। ये असल में इंडियन आर्मी ने एक कोशिश की है कि खुद का एक ड्रोन सेटअप बनाया जाए जिससे वो ऑफेंसिव और डिफेंस ऑपरेशन में इस्तेमाल करें। आपने अभी तक ड्रोन को देखा होगा शूटिंग्स के लिए, वीडियो कैमराज या शादियों में, लेकिन ड्रोन्स में अगर आपने मिसाइल्स लगा दी तो वो बहुत सक्सेसफुली यूज़ हो पाती है, जिसका इस्तेमाल रिसेंटली टर्की ने बहुत अच्छे से किया। और जो नगार्नो काराबाख का अभी युद्ध चला है, जहाँ पर अर्मीनिया और अजरबैजान के बीच में विवाद था, वहाँ पर बहुत सफलतापूर्वक प्रेडेटर ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया। ड्रोन्स भेजे और अर्मीनिया के जो बड़े बड़े टैंक थे उनको ड्रोन्स ने उड़ा दिया। अगर आप ड्रोन को गिराओगे भी तो किसी की कोई क्षति नहीं है, छोटा सा ड्रोन है, ज़्यादा महंगा नहीं है, और बड़ा बड़ा बड़े बड़े टैंक्स उससे उड़ गए। सो ड्रोन से एक डिसाइसिव एज मिल रही है टेक्निकल कमांडर्स को, वो घर में बैठे बैठे या बंकर से ऑपरेट करते हैं और फिर उनको उड़ा देते हैं। तो इससे इस्तेमाल किया जाएगा आगे की सिक्योरिटी चैलेंजेस को पूरा करने के लिए। स्वार्म ड्रोन टेक्नोलॉजी और स्वार्म ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा है जो India में खुद से डेवलप होंगे। इसके अलावा India प्रेडेटर ड्रोन्स जो है वो अमेरिका और इसराइल से भी खरीदने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा India ने मेक टू केस शुरू किया है ताकि autonomous surveillance arm drone system ASATs बनाए जाए, जो हाई एल्टीट्यूड एरिया में, पहाड़ी इलाकों में चाइना के कॉन्फ्लिक्ट में पूरा कर पाए जो ज़रूरतें हैं उसकी। तो जोरावर क्या है और स्वान ड्रोन्स क्या है ये हमने पढ़ लिया। फिर एक कैंपेन चली है आश्वासन कैंपेन। आश्वासन कैंपेन क्या है? तो असल में ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री और जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है दोनों ने मिल के इसको शुरू किया है। It is tribal TB initiative. तो मिनिस्ट्री कौन सी याद रखिए, थोड़ी सी अलग है, tribal affairs ministry plus health ministry मिलकर ये काम कर रही है, जहाँ सौ दिन का आश्वासन कैंपेन चला है। नॉर्मली आश्वासन नेता लोग देते हैं, यहाँ श्वास, श्वास यानी सांस से रिलेटेड चीज़ है, आश्वासन यानी जो लोग टीबी से पीड़ित हैं उनके लिए, ट्राइबल इलाकों में जो टीबी से ग्रस्त लोग हैं उनको ज़रूरतों को पूरा करने के लिए डोर टू डोर स्क्रीनिंग और उनका एक इलाज करने की कोशिश है ये आश्वासन कैंपेन, जो कि किस मिनिस्ट्री का है? ट्राइबल अफेयर्स का plus ministry of health and family welfare का ट्राइबल टीबी इनिशिएटिव, जो डोर टू डोर जाकर पचहत्तर ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट में एक थ्री प्रॉन्ग स्ट्रेटजी अपनाएंगे कि पहले हम डिमांड करेंगे, ये जनरेट करेंगे डिमांड जहाँ भी ज़रूरत है कम्युनिटी इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंसेस के थ्रू, जिनको भी टीबी होने की संभावना है उनको इलाज किया जाए, उनकी टेस्टिंग की जाए, डायग्नोसिस का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाए और रिस्क ऑफ ट्रांसमिशन घटाई जाए। उसके लिए आप क्या करेंगे, आप पता लगाएंगे कहाँ कहाँ पर एक्टिव है ये टीबी का प्रॉब्लम और वहाँ पर क्या तरीके अपनाने चाहिए चाहिए उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। ट्राइबल टीबी इनिशिएटिव है क्या? जैसे मैंने बताया, ये ministry of tribal affairs, central TB division जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का वो, प्लस यूएस एड का सपोर्ट इसको मिला हुआ एज ए टेक्निकल पार्टनर, ताकि टीबी केयर और सपोर्ट सर्विसेज पूरे India में और ज़्यादा बेहतर तरीके से फैले फॉर ट्राइबल पॉपुलेशन। तो आश्वासन कैंपेन किसके बारे में है? ट्राइबल इलाकों के बारे में। किससे संबंधित है? टीबी बीमारी से। मिनिस्ट्री कौन सी है, कौन सपोर्ट कर रहा है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगला आर्टिकल नेशनल कैंसर ग्रिड के बारे में। अब आपसे पूछूं नेशनल कैंसर ग्रिड, आप सोचेंगे जरूर हेल्थ मिनिस्ट्री की स्कीम होगी। नहीं, ये असल में 2012 में स्टैब्लिश की गई थी by department of atomic energy और टाटा मेमोरियल सेंटर के सपोर्ट के द्वारा। ये कोशिश करता है कि कैंसर केयर के लिए कोलेबोरेशन बनाई जाए, जिससे कि डिजिटल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके हम कैंसर केयर अक्रॉस India फैला पाएँ। तो कैंसर जो नेशनल कैंसर ग्रिड है 2012 में बनाया गवर्नमेंट ऑफ India ने through department of atomic energy and with support of Tata memorial centre. इसका काम क्या है? जितने कैंसर सेंटर्स हैं उनका नेटवर्क बनाया जाए, इंस्टीट्यूशंस का, रिसर्च सेंटर्स का, पेशेंट ग्रुप्स का, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस का, ताकि एक यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड बन सके पेशेंट केयर का, कि भाई कैंसर का पेशेंट अगर हैदराबाद में है, से, या किसी गांव में है, किसी झारखंड या उड़ीसा के, तो उनको एटलीस्ट अगर कुछ कैंसर हॉस्पिटल में पता हो कि एसओपी, स्टैंडर्ड ऑफ प्रोसीजर्स क्या है, एटलीस्ट इतना तो मेंटेन करना है, क्या यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड है, कैसे ट्रेनिंग और एजुकेशन प्रोवाइड करनी है ऑन्कोलॉजी की। ऑन्कोलॉजी मतलब कैंसर रिलेटेड ट्रीटमेंट की बात यहाँ हो रही है। कोलेबरेटिव बेसिस पर और ट्रांस ट्रांजैक्शनल क्लिनिकल रिसर्च कैसे किया जाए ताकि एक दूसरे से वो सीख पाएँ और यूज़ कर पाएँ इलाज में इन चीज़ों का। तो ये बातें थी नेशनल कैंसर ग्रिड की, किसने बनाया, कहाँ फॉर्म हो रहा है, और ग्रिड बना के, जैसे ग्रिड का काम क्या होता है, सप्लाई और जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी करना, एक दूसरे लोग सीख पाएँ, यही कोशिश है नेशनल कैंसर ग्रिड की। अगला आर्टिकल बात करता है constitutional bench of supreme court, क्योंकि एक नए chief justice U U Lalit जो फोर्टी नाइन्थ चीफ जस्टिस है India के, वो अब इसके हेड बने, नए चीफ जस्टिस बने हैं India के। एक constitutional bench throughout the year operate करेगी इन सुप्रीम कोर्ट, ये इन्होंने एश्योर किया है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच क्या होती है? इसमें पाँच से अधिक जज होते हैं जो कि नॉर्मल चीज़ों पर काम नहीं करते, जो जो कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज होते हैं उन पर काम करते हैं। इससे पहले जो केसेस होते थे उनमें मैक्सिमम दो जजेस के बेंच से सॉल्यूशन लिया जाता था। पांच जजेस के बेंच जब होती है तो होता यह है कि कई सारे जजेस हैं, तो उससे ज़्यादा प्लुरैलिटी प्लुरैलिटी ऑफ जजेस अगर होंगे, कई सारे जजेस होंगे, तो वो बेहतर तरीके से किसी चीज़ को समझ पाएंगे और ज़्यादा डिबेट कर पाएंगे। रादर देन अगर दो जज हैं या तीन जज हैं, जो अभी तक होता आया है, उससे होता यह है कि लिमिटेड जज रहते हैं तो ज़्यादा डिबेट का स्कोप नहीं बनता। ज़्यादा जजेस होंगे तो और ज़्यादा डिटेल में उसको एनालाइज किया जा पाएगा और ज़्यादा ब्रेन्स उस पर ऑपरेट करेंगे, उसको बेहतर तरीके से उसको उस इशू के बारे में मंथन कर पाएंगे। इसलिए बात की गई है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में कि भाई एक constitutional bench throughout the year supreme court में रहेगी और जिसमें पाँच या पाँच से अधिक जज रहेंगे। पहले हालांकि दो या तीन जज ही केवल रहा करते थे। तो कब बनता है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं? तो आर्टिकल 145 के सबसेक्शन 3 के अंदर कि मैक्सिमम जजेस जो बैठेंगे, जहाँ पर लॉ का एक कोई सब्सटेंशियल क्वेश्चन हो जो कि संबंधित हो संविधान से यानी कॉन्स्टिट्यूशन से, या फिर जो भी आर्टिकल 143 के अंदर आ रहा हो उन सभी चीज़ों को समझने के लिए रेफरेंस रखता हो, तो वो उसके लिए एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठनी चाहिए। आर्टिकल 143 पहले है क्या? तो प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट का ओपिनियन लेता है अंडर लॉ अंडर आर्टिकल 143। इसके अंदर प्रेसिडेंट के पास ये शक्ति है कि वो सुप्रीम कोर्ट से क्वेश्चन ले सके जो उनको लगे कि इंपॉर्टेंट है पब्लिक वेलफेयर के लिए। It is under article 143। 145 के सबसेक्शन 3 के अंतर्गत क्या है कि कितने मिनिमम जज उसमें बैठेंगे इसके इंटरप्रिटेशन के लिए। तो 45 सबसेक्शन 3 के अंदर नंबर कितना दिया गया है, शैल बी 5। अगर कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड कोई भी केस है तो इतने एटलीस्ट आपके पास जजेस बैठने चाहिए 5। किस संदर्भ में है आर्टिकल 145, तो वो है आर्टिकल 143 के संदर्भ में, ठीक है। तो आपको 5 अब होते हैं, पहले 2 या 3 भी हुआ करते थे। तो सुप्रीम कोर्ट एडवाइस करती है प्रेसिडेंट पे उनकी क्वेरी का आंसर करके, लेकिन जो वो बातें बताती हैं प्रेसिडेंट को कि आपको ऐसा करना चाहिए, वो प्रेसिडेंट पे बाइंडिंग नहीं है, उनके विवेक पर निर्भर करता है कि भाई वो करना चाहें तो करें, नहीं तो नहीं करें। कई ऐसे 2 या 3 बजेस के जज, बेंच के जजेस आए हैं, जज, जो जजमेंट आई है सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने कॉन्फ्लिक्टिंग जजमेंट दी है कि एक चीज़ पे एक बेंच बैठी उसने कुछ और कहा, दो जजों की और जज एक बेंच बैठी उन्होंने कुछ और जजमेंट दी। इससे पता लगा कि अगर ज़्यादा बड़े जजेस की एक जज बेंच बैठेगी, 5 या 4-5 जजेस अगर एक साथ बैठ रहे हैं, इसका मतलब ज़्यादा बेहतर तरीके से कंसेंसस बिल्ड हो पाएगा। तो इस तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को एक मुद्दा आया, उसके बेसिस पे आपने 3 जज बैठा दिए और वो बात कर रहे हैं। इससे बेटर है कि एक परमानेंट बेंच हो जो कि कॉन्स्टिट्यूशन इश्यूज पे बात कर पाए, क्योंकि अक्सर हम न्यूज़ में पढ़ते हैं आर्टिकल 370 हो या कोई और आर्टिकल हो जिस पे बार बार बातें होती हैं, जहाँ संविधान की बातें आती हैं, उसके इंटरप्रिटेशन पे बातें आती हैं, उन सभी को ध्यान में रखते हुए बात की गई है कि अब एडहॉक बेसिस पे काम करने के बजाय एटलीस्ट एक बेंच तो रहेगी। और आर्टिकल 145 के सब सेक्शन 3 में हमने देखा कि मिनिमम 5 जजेस का तो अब सिस्टम आ चुका है, तो 5 जजेस की एक बेंच होती है जो संविधान से संबंधित सभी चीज़ों के ऊपर काम करती है। तो क्यों हुआ भाई, हमने देखा 2 या 3 जजेस की जब बेंच पहले रही है उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट आए हैं, इसलिए ये देखा गया कि भाई कुछ ऐसा करना चाहिए। तो एक पीवाईक्यू पिछले साल आया था, Any retired judge of Supreme Court of India can be called back to sit and act as Supreme Court judge by Chief Justice of India with prior permission of President of India. A High Court of India has the power to review its own judgment as a Supreme Court or as a Supreme Court does. कौन से ऑप्शन सही है या गलत है, बड़ी बेसिक सी चीज़ें हैं। आप जुडिशरी पढ़िए लक्ष्मीकांत से उठा के, पॉलिटी में उठा के, तो आपको पता लगेगा दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि हमसे करेक्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है। So it's C, both 1 and 2 is correct, right. आगे जो न्यूज़ है वो है सेती रिवर के बारे में। सेती रिवर कहाँ बहती है, पहली बात, is it Indian? No, it is in Nepal. यहाँ पर एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट पहले चाइना बनाने की कोशिश कर रहा था, वो आगे नहीं बढ़ा, अब India इसको बढ़ाएगा। इसे west Seti hydro power project या सेती रिवर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट कहा जाता है, जो कि सेती गंडकी रिवर, जिसे सेती रिवर या सेती खोला रिवर कहते हैं, वहाँ पर ये प्रोजेक्ट बनेगा। वेस्टर्न नेपाल में बहती है नदी। ये twin peaks of Api and Nama से निकलती है। कहाँ ओरिजिन स्थल है? आपी एंड नामा। वहाँ से गुजरते हुए उत्तराखंड के पास से जाते हुए जहाँ नेपाल, India और चाइना का ट्राई जंक्शन है, वहाँ से ये गुजरती है। तो इसलिए चाइना का पहले हस्तक्षेप रहा है इसमें।
बाद में 1200 मेगावाट प्रोजेक्ट है, बड़ा सा मेगावाट प्रोजेक्ट है, 1200 मेगावाट का प्रोजेक्ट बिजली उत्पादन का, जो India चाहे तो खरीद सकता है या फिर किसी थर्ड पार्टी को एक्सपोर्ट कर सकता है, कि India ही कंस्ट्रक्ट करेगा ये डैम, जिसके बदले में नेपाल को ऑब्वियसली वो कुछ पैसे देंगे। इससे पहले चाइना ये प्रोजेक्ट लेना चाह रहा था, लेकिन अब India ने इसको कंट्रोल कर लिया। तो रिवर कहाँ पर है, किसको ज्वाइन करती है, तो करनाली को ज्वाइन करती है, करनाली या घाघरा, फिर which is Nepal longest river जो India में भी आती है, पता ही है आपको। तो ये कहानी है सेती रिवर के आसपास। फिर कुछ इससे जुड़ता हुआ जो अलग टॉपिक है पर सेम सब्जेक्ट है, विच इज़ विष्णुगढ़ प्रोजेक्ट, जो कि वर्ल्ड बैंक ने बोला है कि एक विवादास्पद जो लेवल पर पहुंच चुका है, यानी एक ये प्रोजेक्ट है विष्णुगढ़ प्रोजेक्ट, जो कहाँ पर है, किस नदी पर, तो धौलगंगी, धौलगंगा रिवर पर है, जो कि चमोली में उत्तराखंड में। यहाँ पर ये प्रोजेक्ट कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो एक इंडिपेंडेंट पैनल भेजेगा, क्योंकि उनको प्ली आई है गाँव वालों की तरफ से कि ये जो इलाका है जहाँ ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट चल रहा है, इससे काफ़ी खतरा है उनके इलाकों में। तो हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कहाँ पर ये Vishnugarh Pipalkoti hydro electric project है, किस इलाके में। तो ये धौलीगंगा रिवर के ऊपर बनाया गया है चमोली डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पर है, उत्तराखंड में। किसने बनाया है, तो Tehri hydro power development corporation THDC ने, जो कि स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज है। 2011 से ऑलमोस्ट चल रहा है, 2023 में इसका प्रोडक्शन कंप्लीट होने वाला है। पर यहाँ के लोगों की ऐसी शिकायत है कि यहाँ के मंदिर और इलाकों में काफ़ी खतरा है, पानी भी कम हो जाएगा ये डैम बनने के बाद। तो कौन सा प्रोजेक्ट है, विष्णुगढ़ प्रोजेक्ट, कहाँ, चमोली में, किस रिवर के ऊपर, धौलीगंगा के ऊपर। तो ये चीज़ें आप समझ गए इस टॉपिक से। अब वर्ल्ड बैंक इसके ऊपर शायद इन्वेस्टिगेशन करने की बात करे, that is not important, but what is the location that is important, क्योंकि टॉपिक न्यूज़ में रह रहा है। तो अब देखते हैं आपको कितनी चीज़ें याद रहीं, कितनी गलत लगी। Southern rice black streak dwarf virus कहाँ से निकलता है, Transmitted by white backed plant hopper in a persistent circulative and propagative manner. Tejas is a single engine, lightweight, highly agile, multi-role supersonic fighter. Ashwasan campaign promote digital payment. National Cancer Grid established by Ministry of Health and Family Welfare. Article 143, such referral advised by Apex Court is binding on the President. कितने सही है कितने गलत है, आई होप आपने सही सही सारे कर लिए होंगे। तो आज के टॉपिक के लिए इतना ही। आपको और डिटेल्स अगर चाहिए, ये PDF चाहिए, हमारा TELEGRAM Channel onlyias nothing else आप ज्वाइन कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much and keep on watching onlyias.